हेलो दोस्तों कैसे हो आप तो शुरू करते है आज का एपिसोड, एपिसोड 13 श्रेया का श्रिव अब तक कहानी हमने अब तक देखा कि केसे श्रिव FM पर गाने सुनते सुनते ओफिस पोहच गया इधर श्रेया भी अपने रूम में गाने सुनते सुनते सो गई थी इतना कुछ हो रहा थी उसका माइन बहुत ठक गया था उसे क्या करना है और क्या नहीं पता ही नहीं चल रहा था गाने सुने से उसका माइन डाइवर्ट हो गया और वो सो गई अब आगे इसी तरह दिन पर दिन बीच जाते हैं इस दोरान श्रेया अपनी पढ़ाये और पावर हासल करने में बिजी हो गई श्रेया की मौम अपनी कमपनी में पर वो श्रेया को भी साथ टाइम दे रही थी आलोग जी यानी श्रेया के पापा की बटकती आत्मा भी उस मास्टर माइन का पता लगाने में जोटी थी जो रेवा और राज एंडाराधना को मदद कर रहा है या यू कही उनका साथी है वो श्रेया से भी रोज मिलने आते हमारे हीरो शिव सिंघानिया रोज रात को हमारी श्रेया को मिलने का पूर मैंशन आते उससे मिलकर सुबे उसके उठने से पहले चले जाते श्रेया को अपने पास किसी का होने का एहसास होता पर वो पता ही नहीं लगा पाई वो कौन है या फिर उसका बहम, एसी ही एक हफ़ते बाद श्रेय अंटीक मार्केट में जाकर आ गई थी उसे सच में अंटीक को पहचाने की पावर मिली थी बढ़ उस अंटीक मार्केट में उसकुछ खास उसके काम की चीज नहीं मिली इसी तरह दिन पर दिन बीत रहे थे श्रेय के एक जाम भी आ गए, श्रेय ने अच्छी तरह से प्रिपरेशन या यू कहे की पढ़ाई की थी उसके सारे पेपर एक के बाद एक बहुत ही अच्छे गए थे आज उसका अखरी पेपर था, वो पेपर देकर श्रेय घर ही जा रही थी आज ड्राइवर उसे लेने नहीं आया था उसे कुछ फैमिली काम आ गया था, इसलिए श्रेय ने उसे हाफ दिन की चुट्टी दी थी ड्राइवर श्रेया का सुक्रिया करके चला जाता है कौश्टक.श्रेय जा ही रही थी, तभी उसके पास एक ब्लैक कलर की मर्सिडीज रुकती है जो कि बहुत ही मेहगी थी, उस कार का मालिक बहुत ही अमीर लगता है क्योंकि वो कार एक लिमिटेड एडिशन मर्सिडीज थी जो कि पूरे वर्ड में सिर्फ दस ही बनी थी और इंडिया या में बस दो ही लोगों के पास थी, एक तो हमारे शिव सिंधानिया के पास थी और दूसरी राजस्थान के हुकुमशा के पास और राजस्थान के हुकुमशा तो यहां नहीं आयेंगे तो आप समझ ही गए हुगे इस कार का ओनकोन है और कोई नहीं हमारी कहानी के हीरो शिव सिघनिया ही है शिव ने जब श्रेया को पैदल चलते देखा तो ड्राइवर को कार रोकने को कहा श्रेया के पास श्रेया तो अचानक अपने सामने कार रोकने से गबरा गई और दोक अदम पीछे हो गई और उस कार को देखने लगी तभी उस कार के बैक साइड विंडो का डोर नीचे हुआ उसके सामने बहुत ही चामिंग एंड हैंसम शिव का चेहरा आ गया वो तो एक टक उसे देखती ही रही उसकी दिल की धरकन अचानक तेज हो गई उसे समाज ही नहीं आया ये उसके साथ क्या हो रहा है बड़ी मुश्किल से उसने अपने दिल को संभाला तभी उसके कानों में शिव की आवाज आई जो कि उसे कार में बैठने को कहता है शिव की आवाज से वो कही होश में आ गई ज्यान से शिव को देखनी लगी उसे उसकी और शिव की पहिली मुलाकात याद आ गई कैसे उसने शिव को उन गुंडों से बचाया था और शिव कितनी बुरी طरह से जख्मी था वो उसे पहचान गई, उसे मालूम था शिव से उसे कोई खत्रा नहीं इसलिए वो उसकी कार में बैक गई कार में बहुत ही शान्ती थी, श्रेया शिव की तरफ देखती है जो कि अपने लप्टॉप पर कुछ काम कर रहा था श्रेया उसे कहती है, ठैंक्स मुझे लिफ्ट देने के लिए, वैसे आपकी तबेद कैसी है अप उद्धरन चिन डॉट, शिव के कानों में जब श्रेया की आवाज आती है तो वो उसकी तरफ देखता है उसे कहता है, अच्छी है अब, और तुम्हें थैंक्यू कहनी की कोई जरूरत नहीं तुमने मेरी हेल्प की थी उस दिन और आज मेंने उद्धरन चिन डॉट, श्रेया कहती है, वो, हाँ, यू आर राइट उद्धरन चिन डॉट, देरे से बड़बराती है, मैं मेने कब मानगी थी हेल्प खुद नहीं गाड़ी रोके और बैठने को कहा अजीब सा मून बनाती है, श्रेया को खुद में ही बाद बढ़ता देख उसे कहता है, क्या हुआ कुछ बोर रही हूँ क्या तुम, जरा जोर से बोलो मैं भी सुन लूट उद्धरन चिन डॉट, श्रेया शिव की तरफ देख कर कहती है, कुछ नहीं, उसे अपना पता बताती है, उसे ड्रॉप करने के लिए, उसके सवाल से बचने के लिए, ड्राइव को तो आज शोक पर शोक लग रहे थे, पहले तो उसके साहब ने उसे एक लड़की के लिए गारी रोकने के लिए कहा, एक लड़की उसके साहब के साथ कार के बैक सीट पर बैठी है, उसके बॉस हमेशा लड़की उसे दूर रहते है, कभी उन्हें बाव नहीं देते, वो आज एक लड़की से बाते कर रहे हैं, उसका बॉस बस अपनी फैमिली के लिए ही अच्छा पर वो भी प्रोफेशनल ड्राइवर था, वो चुप चाप अपना काम पर ध्यान देता है, यानि की ड्राइविंग करने पर, शिव एक नजर ड्राइवर को देखता है, तो वो समझ जाता है, और अपना सरहिला कर गारी चलाने लगता है, बीच का पाटीशन ओन करता है, श तुमसे कुछ बाते करनी है, उद्धरल चिन डॉट कोश्टक, ड्राइवर ने म्यूजिक ओन किया था ताकि दोनों की बाते न सुन सके, श्रेया कहती बोलिया आपको क्या बाते करनी है, शिव श्रेया की तरफ देखकर बड़े ही प्यार से कहता है, पर उसके बातों में र इसलिए उसने डाइरेक्ट श्रेया से कुछ लिया, श्रेया शिव के येस डाइरेक्ट प्रपोज आई मीन गल्फरेंड बनेने की बात पर शोक में ही चली गई थी, वो अपने मन में ही कहती है, ऐसे कोई किसी से पूछता है क्या मेरी गल्फरेंड बन जाओ, और अजीब स शिव जब बहुत देर तक उसका कोई रिपलाई नहीं आता तो उसके चहरे के सामने अपना हाथ हिलाता है, और कहता क्या हुआ, अगर तुम्हें सोचने के लिए टाइम चाहिए तो ठीक है, तुम्हारे पास रात के बारा बजे तक का टाइम है, तब तुम मुझे बता दे अपना जवाब ठीक है, श्रेया उसके ऐसा हाथ अपने चहरे के सामने हिलाने से होश में आता है, जब उसकी बाते सुनती है तो उसकी तरफ ये से देखती कि किसी पागल को देखा हो, शिव जब श्रेया को अपने आपको गुरता देखता है, तो उसे कहता है, क्या हुआ? तुम ए कोई प्रॉब्लम है क्या, कुछ पूछना है, तो पूछ सकती हो श्रेया उसे कहती है, आप ऐसे केसे डाइरेक बोल सकते हो, मेरी गलफ्रेंड बन जाओ उद्धरन चिन डॉट, शिव, क्या कोई प्रोब्लम है क्या, तो फिर केसे कहना है, तुम मुझे बताओ मैं वैसे कहता हूँ श्रेया, मेरा मतलब वो नहीं, अरे, मैं तो आपको जानती ही नहीं, और नहीं आप मेरे बारे में कुछ जानते हो यहां तक मुझे आपका नाम भी नहीं पता, आप क्या करते हो, और आप डाइरेक्ट कह रहे हो मेरी गल्फरन बनो, ऐसा होता है क्या बला शिव तो केसा होता है रही बात तुम्हारे बारे मैं जाने की तो तुम्हारे बारे मैं मुझे सब पता है जितना की तुम अपने बारे मैं नहीं जानती उससे जादा मुझे पता है तुम्हारा नाम श्रेया महरा है आज तुमने 12 थी का last exam दिया है तुम single child हो अपनी mom की तुम कुछी महीनों में पूरी 18 साल की हो जाओगी इतना ही नहीं तुम्हारे बारे मैं मुझे और भी बहुत कुछ पता है जैसे कि तुम्हारा favorite food कौन सा है तुम्हारा favorite color इसे ही बहुत कुछ श्रिया उसकी बातों से शोकी हो जाती है उसे शिव जटके पे जटके दे रहा था आज पर वो उसे बीच में ही रोक के कहती है एक मिनट आपको मेरे बारे में इतना कुछ के से पता क्या आप मेरी जासूसी कर रहे थे और आप है कौन शिव को अपनी बातों के बीच में किसी का टोपना पसंद नहीं था अगर किसी ने ऐसा क्या तो समझो शामत आ गई उसकी बट अभी श्रिया ने उसे रोका था जिसे वो अपने दिलो जान से महुबत करता था उसे किसे कुछ कर सकता है कौश्टक. देखिए सारी दुनिया को पता है ये कौन है और हमारी श्रिया को तो कुछ पता ही नहीं वैसे सारी दुनिया को बस शिव सिंधनिया का नाम ही पता है उन्हें किसी ने नहीं देखा था वो बस उसके बिजनेस पार्टन को छोड़कर वो सारी लाइम लाइट से द बात कर रही है वो और कोई नहीं दे ग्रेट बिजनेस टाइकून शिव सिंधनिया है। जब वो ये जानेगी तो पादल ही हो जाएगी क्यूंकि अपने पिछले जन्म में वो उसकी बहुत बड़ी फैन थी। लाइफ में श्रेया को आइडियल था और अब भी है। इसमें कोई शकी नहीं वो उसके हर एक अप्टेट पर नजर रखती थी। शिव श्रेया की बाते सुनकर एक बार उसकी तरफ गौर से देखता फिर उसे कहता है मेरे लिए तुम्हारे बारे में जानना इतना भी मुश् जाया था। और मुझे उसी दिन तुम पसंदा गई थी। मुझे ज़्यादा बाते करना नहीं आता इसलिए मैंने तुम्हें अपनी गल्फ्रेंड बने ने को कहा। वैसे तुम चिंता मत कर हम जल्दी से शादी भी करेंगे तब तक तुम मुझे अच्छी तरह से जान भी जाएगी। उद्धरल चिनर डॉट और हाँ मैंने तुम्हें अपने बारे मैं बताया ही नहीं सौरी ही मैं शिव सिंधानिया सीओ और सिंधानिया इंडस्ट्री और कुछ जाना है तो पूछो श्रेया पहले तो उसकी बाते ध्यान से सुन रही थी पर जब वो अपना नाम लेता है तो वो हैरानी और खुशी के मिले जुले भाव से उसकी तरफ देखती है पर अगले ही पलशिव के उपर शक करते हुए कहती है क्या आप सच में दे ग्रेट बिजनेस टायकून शिव सिंधानिया हो उद्धरल चिनर डॉट नहीं नहीं आप जरूर जूट बोल रह हो मैं किसे इस बात पर भरोसा करूँ किसी ने उसे देखा भी नहीं और नहीं सोशल मीडिया पर कोई फोटो तो फिर मैं किस से पुछू कि आप सच बोल रहे हो ये सब अपने आप में ही बढ़ बढ़ती है आखिर श्रया की बात भी सच थी आखिर वो किसे इस बात से यकी कुछा ही नहीं हो रहा था और तो और वो उसे अपनी गल्फ्रेंड बनने को कह रहा है शिव को श्रया की बाते सुनके अब अपनी पहचान दुनिया के सामने छुपा के रखने पे पच्चतावा हो रहा है पर वो भी तो अब क्या कर सकता बस श्रया को अपनी बातों पर य क्या या और भी कुछ पूछना है या और भी कुछ एविदेंस चाहिए कि मैं ही शिव सिंगानिया ही हूँ उद्धरन चिन डॉट कोश्टक खुद से ही कहता क्या देना गए खुद के पहचान के लिए एविदेंस देना पर रहा है श्रेया जो घिरे घिरे बड़ा रही थी कि आवाज से उसके तरफ देखती है और जब शिव ने अपने हाथ में दिया हुआ गोल्ड का बिजनेस काद देखती है तो देखती ही रहती है अब उसे उसके बातों पर यकीन हो गया था कि उसकी से बैठा हुआ आदमी जो कि उसे अपनी गल्फरेंड बनने को कह रहा है और कोई नहीं दग्रेट बिजनेस टाइकून शिव सिंगानिया ही है वो शिव को अपनी चमकती आँखों से देखती है आखिर वो पहले बार अपने आइडियल को देख रही या यू कह मिल रही है और इससे भी बड़ी बाद वो उसे अपनी गल्फ्रेंड बनाना चाहता है वो उसे पसंद करता है उसे तो ऐसा लग रहा है कि वो चान पर पहुंच गई हो श्रेया शिव को हाग कहेगी या ना आज के लिए बस इतना ही फ्रेंड्स फर मिलते है स्टोरी के अगले एपिसोड में टाब तक देखते है क्या होता है अगले एपिसोड में फ्रेंड्स अपको स्टोरी केसी लग रही प्लीज कॉमेंट करना अच्छी लगी हो टू विडियो को लाइक क्रो एंड चैनल को सब्सक्राइब भी क्रो यार सिर्फ देखा कर छोड देते है मिलते है कल एएपिसोड के साथ